परमेश्वर है, जिसका एक वचन कहता है इब्रानियों की किताब जिसको बाइबल में हम पढ़ते हैं, the book of Hebrew chapter 11 verse 6 लिखा है, क्योंकि परमेश्वर के पास आने वाले को विश्वास करना चाहिए कि वो है। सबसे पहली चीज, इस प्लेनेट पर, इस पृथ्वी पर 800 बिलियन की जो आबादी है और भारत की 140 के भी ज्यादा, इन सबको यह मानना पड़ेगा। और वो खास करके नास्तिक लोग जो ईश्वर पर विश्वास नहीं करते, उन सबको यह मानना पड़ेगा पहली बात कि परमेश्वर है, परमेश्वर है। अब सबसे बड़ा सवाल इस पॉइंट पर, अगर परमेश्वर है तो वो कौन है? क्योंकि ऐसी बात, ऐसी कॉन्सेप्ट या लॉजिक ये लगाकर मन की तसल्ली के लिए कि सब एक है, सब रास्ते एक हैं, सब मिलाकर एक है। अगर सब एक हैं, बहुत ध्यान से सुनिएगा, तो इतने झगड़े क्यों? ईश्वर के नाम पर, गॉड के नाम पर, भगवान के नाम पर, जाति धर्म के नाम पर ये इतने कत्ल क्यों? एक दूसरे को नफरत से देखना, अपनी अपनी सीमाओं की रेखा खींच देना कि वो तुम हो ये हम हैं, ऐसा क्यों? तो ये बात साबित करती है कि ये तथ्य गलत है कि सब एक है, सब एक नहीं है। दोस्तों, जब हमें कोई चीज पता नहीं होती है ना, तो हम किसी को भी कुछ भी मान बैठते हैं। लेकिन जब कोई आकर हमको ज्ञान देता है ना, जब हमको सत्य बताता है ना, और जिसको हम मानते आ रहे थे जब उसकी पहचान हमारी सच्चाई से कराता है ना, तब दिमाग की बत्ती जलती है, तब हमें सत्य पता चलता है। कुछ नम्र बनकर उस सत्य को स्वीकार करते हैं और कुछ बगावत करते हैं कि तुम कौन होते हो हमको सिखाने वाले, हम तो पूर्वजों से ये करते आ रहे हैं। ठीक है, ये तो वास्तविक है, जिसका जैसा दिमाग, जिसकी जैसी सोच, वो वैसा चलेगा, इसमें कोई बहस का विषय नहीं। जिसको जैसा मानना है वो वैसा माने, लेकिन उसका क्या कसूर है जो आपको सत्य से अवगत करा रहा है? उसको सत्य तो बताने दीजिए ना। मानना या नहीं मानना ये आपके ऊपर है। दूसरी चीज मैं मसीह समाज को भी कहना चाहता हूं, खास करके उन सेवकों को कहना चाहता हूं जो पास्टर, अपोस्तल, रेवरेंड या जो भी नाम लेके घूमते हैं। मेरा यीशु जिस पर मैं विश्वास करता हूं और उसके चेले जो बाइबल को लिखने में सहायता करें, इनमें से किसी ने कभी भी किसी पे परमेश्वर के पीछे चलने के लिए जबरदस्ती नहीं करी।
उन्होंने रास्ता दिखाया और कहा यह रास्ता है, चलना नहीं चलना ये आपका चुनाव है। जी, मैं भी वही करूँगा और मैं भी वही कर रहा हूँ आपके लिए। अगर अभी इस वक्त में कोई मेरा भाई बहन, लड़का लड़की, थर्ड जेंडर, आप ईसाई नहीं है, ईसाई से मेरा मतलब होता है हमेशा क्राइस्ट फॉलोवर। आपने कभी बाइबल नहीं पढ़ी और आपको पढ़ने की भी जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि आपका वो लाइन नहीं है। उसके बावजूद मैं आपको कह रहा हूँ, अगर सत्य को कोई आपको बता रहा है और उसमें अगर आपको पता चल रहा है कि यस, ये विषय सोचने लायक है, क्योंकि अंध भक्त बनकर या अंधे बनकर हम कहीं पे भी नहीं जाते, हम जांचते हैं। हम अगर पीते हैं तो जांचते हैं, खाते हैं तो जांचते हैं, खरीदते हैं तो जांचते हैं, पहनते हैं तो जांचते हैं, हर चीज की जाँच करते हैं। और मुझे खुशी है कि हम ऐसे युग में जी रहे हैं जहाँ पर विज्ञान, जहाँ पर ज्ञान, जहाँ पर जानकारियाँ की इतने सारे रिसोर्सेस हैं और इतने सारे माध्यम हैं। मैं तो चाहता हूँ कि एक एक चीज की जाँच करो, अपनी वालों की और जो मैं बता रहा हूँ उसकी, और फिर उसके बाद एक नतीजे पे आओ। पता है क्यों? क्योंकि अगर आपने खुद नहीं जांचा और आप खुद धोखे में चल रहे हैं तो आप अपनी पूरी नस्ल को धोखे में रखोगे, आप अपने आने वाले पूरे जनरेशन को धोखे में रखोगे, जो कि कई सदियों से पीछे से चला आ रहा। दोस्तों, याकूब की किताब जो बाइबल की है उसका दो का उन्नीस क्या कहता सुनिए। लिखा है कि तुझे विश्वास है कि एक ही परमेश्वर है, तू अच्छा करता है, दुष्ट आत्मा भी विश्वास रखते और थर थराते। ये दुष्ट आत्मा कौन है दोस्तों? ये इस पृथ्वी के वासी नहीं है, ये उस पृथ्वी या उस दुनिया के वासी हैं जिसको कहते हैं स्वर्गीय वासी, हेवनली बीइंग्स। इनको यहाँ पैदा नहीं किया गया, इनको इस प्लेनेट पर नहीं बनाया गया। ये वो दूत हैं जो एक वक्त में सच्चे परमेश्वर के पास रहते थे। तो इनको पता है, इन दुष्टात्माओं को पता है, यानी कि जो स्वर्गदूत, जो शैतान, जो डेविल्स, एंजल्स, फॉलन एंजल्स, इनको पता है कि इनका परमेश्वर कौन है। यही तो लिखा है। अब प्रश्न उठता है कि जिस जिसने ईश्वर के नाम पे प्रतिमा बनाई है, वो चाहे पत्थर की हो, लकड़ी की हो, प्लास्टिक की हो, लोहे की हो, मिट्टी की हो, सोने चांदी और हीरे की हो, लिखा है कि हम जानते हैं मूरत जगत में कोई वस्तु नहीं है, क्योंकि जिस मूरत को किसी की भी, वो चाहे ईसा मसीह की भी मूर्ति क्यों ना हो, आप जब आँख बना रहे होते हैं तो वो देख नहीं सकता, आप जब कान बना रहे होते हैं तो वो सुन नहीं सकता। आप जब जबान या मुँह बना रहे होते हैं, बोल नहीं सकते। नाक सूंघ नहीं सकते, हाथ स्पर्श नहीं कर सकते, पैर चल कर नहीं जा सकते। उनको जहाँ रखा जाए वो वहीं रहेंगे, सदियाँ बीत जाएँगी, नहीं उठ सकते। तब जाकर लेखक यानी कि बाइबल ये कहती है कि मूर्त जगत में कोई वस्तु नहीं, एक को छोड़ कोई परमेश्वर नहीं। <clears throat> इस पृथ्वी पर हम ईश्वर नहीं बना सकते, क्योंकि इस पृथ्वी को एक ईश्वर ने बनाया। जो व्यक्ति आपसे बात कर रहा है, आप ही की तरह हड्डी मांस का इंसान, जिसको हम कहते हैं कि पहला पुरुष और पहली औरत, जिसका नाम है एडम एंड ईव, आदम और हवा, उसको उस परमेश्वर ने कैसे बनाया? मिट्टी से, जिसको कहते हैं धूल। क्या जो इंसान मिट्टी से बना है और जिस परमेश्वर ने उसको मिट्टी से बनाया, क्या वो ऐसी ताकत रखता है या उसके पास में इतनी औकात है कि वो अपने बनाने वाले को बना दे? इसको हम मूर्खता का कार्य कहेंगे। दोस्तों, बहुत ध्यान से सुनेगा। आप पढ़े लिखे हैं, आप बहुत बड़े विद्वान हैं, आपने कई किताबें पढ़ी हैं दुनिया की, आपकी स्टडी अमेरिका, लंदन तक की की गई होगी, लेकिन उसके बावजूद इस विषय पे जरा सोचिएगा, क्या कोई इंसान ऊपर वाले को आप जो भी नाम दे दीजिएगा, क्या उसको बना सकता है? इसके ऊपर सोचिएगा, इसके ऊपर सोचिएगा। <clears throat> क्योंकि सब मानते हैं इसलिए मत मानो, क्योंकि सब कहते हैं इसलिए मत कहो, क्योंकि सब चल रहे इसलिए मत चलो। अपनी अकल लगाओ। आजकल तो दौर भी चल रहा है ना कि अपनी अकल लगाओ, तो मैं भी कहता हूँ कि अपनी अकल लगाओ, बात को समझो। अब दोस्तों, एक ऐसा वचन आपके बीच में रखने जा रहा हूँ। जब हम कहते हैं, यानी कि मैं जब कह रहा हूँ, मेरी बात कर लेते हैं कि डैनियल भाई, आप तो कह रहे हो कि एक को छोड़ दूसरा कोई परमेश्वर नहीं है, तो कैसे जाने कि वो एक परमेश्वर कौन है? और कैसे कह सकते हैं ये जो लेखक है जिसका नाम है पौलुस, सेंट पॉल, इसकी बात पर हम कैसे यकीन करें? तवज्जो दें, ये वचन पढ़िए, पहला तिमोथी उसका दूसरा अध्याय वचन पाँच लिखता है, क्योंकि परमेश्वर एक ही है और परमेश्वर और मनुष्यों के बीच में भी एक ही बिचवई है, अर्थात मसीह यीशु जो मनुष्य है।
दोस्तों, बहुत ध्यान से सुनिएगा। आप सभी जानते हैं, जो लोग पढ़े लिखे हैं, बाइबल को जानते हैं, या फिर आप लोगों ने कॉन्वेंट स्कूल में या अपने दोस्तों रिश्तेदारों से समझा, सीखा, सुना होगा कि ईसा मसीह का जन्म इस पृथ्वी पर इंसान के रूप में हुआ। और बहुत सारे लोगों को यह गलत फहमी है कि इंसान जब यीशु पैदा हुए तो इंसान थे, वो गॉड कैसे हो सकते हैं? ये बहुत लंबी कहानी है। इसको समझने के लिए हमें जाना होगा आदम के पास, उस बगीचे के पास जिसको कहते हैं अदन की वाटिका, the garden of Eden. वहां पे जो घटना घटी, लूसीफर यानी कि शैतान ने जो उन लोगों को बहकाया, परमेश्वर से अलग कर दिया, उसको समझना होगा। फिर उसके बाद चार हजार साल का इतिहास, ईसा मसीह के पैदा होने तक के चार हजार साल का इतिहास, वहां क्या-क्या घटा, कितने लोगों ने उनको भटकाया, कैसे हो गया, इन सबको समझना होगा। जिसके लिए मैं समझता हूं कि कम से कम दो से तीन घंटे का टीचिंग या शिक्षा या अध्ययन वो अलग विषय हो जाएगा। बट इसको समझिएगा कि यीशु का जन्म मनुष्य के रूप में ही क्यों हुआ, क्योंकि मनुष्य को समझाने के लिए कि परमेश्वर कौन है, मनुष्य बनकर ही परमेश्वर को नीचे आना पड़ा। यह बहुत बड़ा सत्य जो लाखों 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 लोग इसको नहीं समझ पा रहे, क्योंकि उनका जो दिमाग है ना, वो शैतान ने बांध दिया है। दूसरा कुरिन्थियों चार का चार, सेकंड कुरिन्थियन फोर फोर, इस संसार के ईश्वर ने अन्य जातियों के बुद्धि को अंधा कर दिया, ऐसा लिखा है ना। जब मैं कह रहा हूं बिचवई, इंग्लिश वर्ड है मीडिएटर, परमेश्वर को समझने के लिए, इंसानों के लिए वो परमेश्वर कैसा है, उसी परमेश्वर को जिसको कहते हैं परमेश्वर का दूसरा व्यक्तित्व ईसा मसीह, जबकि वो खुद परमेश्वर था, उसने मानव रूप लेकर पृथ्वी पर आज से 2024 साल पहले उसने जन्म लिया। कईयों को बकवास लग सकता है, कई लोगों को मजाक लग सकता है, कई लोगों को कहानी टाइप लग सकती है, कोई दिक्कत नहीं, आपका मर्जी, आपका मर्जी से आप अपना रास्ता का चुनाव कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन सत्य सत्य है, मानो या ना मानो। You understand? यीशु को बिचवई बनकर क्यों आना पड़ा, तो यह वचन समझाता है। कुलुस्सियों की किताब एक का पंद्रह, Colossian chapter one verse fifteen कहता है वह, यानी ईसा मसीह, यीशु मसीह, लिखा है वह तो अदृश्य, इनविजिबल, अदृश्य परमेश्वर का प्रतिरूप और सारी सृष्टि में पहलौठा।
अब सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट जो ये है, प्रतिरूप, image, who is the image of invisible God. यीशु कौन थे? परमेश्वर को इस पृथ्वी पर मानव जाति को समझाने के लिए जो बिछुई बनकर आया वो परमेश्वर था, और पृथ्वी पे साढ़े तैंतीस साल परमेश्वर का प्रतिरूप बनकर, इमेज ऑफ इनविजिबल गॉड बनकर इस पृथ्वी पर घूम रहा था। और कहता है दो का नौ उसी पुस्तक में कहता है, क्योंकि उसमें, ब्रैकेट में यीशु की बात हो रही है कॉन्टेक्स्ट में, इसलिए लिखा है मैंने, उसमें ईश्वरत्व की सारी परिपूर्णता सदैव वास करती है। गॉडलीहुड, गॉडलीहेड, दूसरे शब्दों में परमेश्वर कौन है, परमेश्वर कैसा है, परमेश्वर की क्षमता क्या है, परमेश्वर की ताकत क्या है, जिसको कहते हैं ना उन्नीस ना बीस, कट टू कट यीशु में ईश्वरत्व की सारी परिपूर्णता सदैव फॉरएवर वास करती है। अगर परमेश्वर कहता है कि मैं आदि हूं तो यीशु ने भी कहा मैं आदि हूं। अगर परमेश्वर कहता है मैं अंत तक हूं तो यीशु ने भी कहा मैं अंत तक हूं। अगर परमेश्वर कहता है मैं सब कुछ जानता हूं और मैं सब कुछ बनवा, बना सकता हूं, मैं सर्वशक्तिमान हूं, यीशु ने भी कहा और यीशु ने भी किया। तो जिसके चलते दोस्तों यह पहला पॉइंट है कि परमेश्वर है। लेकिन प्रश्न यह उठता है कि उस परमेश्वर को कैसे पहचाने, तो उसकी पहचान कराई है ईसा मसीह ने। मूर्त जगत में कोई वस्तु नहीं है, लेकिन एक को छोड़ दूसरा कोई परमेश्वर नहीं है। ऐसी सत्य की बात आपको बाइबल बताती है। दोस्तों, मानना नहीं मानना आपका काम है। दूसरा।